70 करोड़ लोगों को StockMarket के दरवाजे तक पहुंचाना M B A B K Singh का टारगेट है दोस्तों। यस, और ये टारगेट हमने 2021 से शुरू किया है और 2027 तक करके दम लेंगे। लेकिन आपको दोस्तों मैं बता दूं, जम्मू से लेकर कन्याकुमारी तक और लेह लद्दाख से लेकर बंगाल की खाड़ी तक एक भी गांव ऐसा नहीं रहेगा जहां पे 70% लोग शेयर बाजार में अपना इन्वेस्टमेंट नहीं कर रहे होंगे। और ये हम लेकर मंजिल और यही हमारा मिशन आपके दरवाजे तक पहुंचाना मेरा काम है दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ इन ब्रोकर हाउसेस को जो ब्रोकिंग जहां पे डीमेट अकाउंट खोलते हैं उनको मैं बता देना चाहता हूं, ये चोर बाजारी छोड़ दे, छोड़ दे, छोड़ दे, वरना बर्बाद हो जाओगे। और ये बर्बाद करने वाले 70 करोड़ डीमेट अकाउंट होल्डर, उन चोर ब्रोकरों को, उन गुमराह करने वाले ब्रोकर को और लोगों को फंसने के बाद उनका समाधान नहीं करने वाले, होश में आ जाओ, वरना तुम्हारी ऑटोमेटिक बर्बादी आज से शुरू है दोस्तों। उन चोर ब्रोकरों को मेरा इंटीमेटन है जी, अल्टीमेटन है कि अगर आप सुधरे नहीं तो हमारे जैसे लोग उन ब्रोकरों को सुधार देंगे जो आज भी नए शेयरधारकों को, न्यू रिटेलर को, जो नए नए StockMarket में आए हैं उनको ये कोशिश कर रहे हैं कि जल्दी से StockMarket छोड़कर भाग जाएं और उनके पैसों को हड़प लिया जाए। इस तरह का कैलकुलेशन हमेशा माइंड्स में सेट करके बैठे रहते हैं। और यही नहीं, कुछ तो ब्रोकर ऐसी टीम बना रखे हैं कि ये देखो कि ये कितना एक महीने में कमाई किया है और इसको कैसे वहाँ तक पहुंचकर उसके माइंड को वॉश कर दिया जाए ताकि इसके जो बढ़ने वाले स्टॉक हैं उसको बिकवा दो, जो घटने वाले हैं उसको खरीदवा दो। और कुछ न्यूज़ चैनल ऐसे भी हैं, जब, जब बढ़ने का टाइम रहेगा तो कहेंगे कि बेच दो, और जब घटने का टाइम रहेगा तो कहेंगे खरीद लो। और ये तब कहेंगे कि ये तो आसमान छूने वाला है, ये तो अब विस्फोट करने वाला है, ये तो रडार बनना है, ये तो हवाई जहाज बनने वाला है। क्यों? क्योंकि जब इनको बेचना रहता है दोस्तों तब ये आ जाते हैं चैनलों पे, क्योंकि इनका तो खुला है बरसों से रास्ता। और मैं आपको बता दूं दोस्तों, आप भी उस ATM कार्ड की तरह, जिस तरह एक स्टेटस था पंद्रह साल पहले, बीस साल पहले स्टेटस था जिसके परसों में कार्ड रहा करता था, ATM card, debit card, credit card. और जिस तरह आज एक, एक पान बेचने वाला, चाय बेचने वाला, रिक्शा वाला, ठेला वाला के पास भी ATM कार्ड, ये तो छोड़ दीजिए, जो सड़कों के किनारे, पटरियों के किनारे सब्जी बेचते हैं, फल बेचते हैं, फूल बेचते हैं, उसके पास भी ATM और यूपीआई कोड फटाक से लो, फटाक से दो। उसी तरह मैं बताऊं, जो जिस स्टेटस को, जिस स्टेटस को शेयर बाजार, हम शेयर बाजार में हैं, ये टाई और पैंट और कोट पहनकर शेयर बाजार के हम StockMarket होल्डर हैं, ऐसे कहने वालों की वही दशा होगी जो आज हो रही है। उन बड़े-बड़े लोग कहते थे हम तो हवाई जहाज से यात्रा करते हैं, हम तो बस लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट करते हुए टाई और कोट पहनकर हम तो एयरपोर्ट पे जाते हैं और उधर सैल्यूट मारते लोग। अरे हवाई चप्पल पहनकर भी यात्रा करने वाले लोग आज शुरू नहीं हो गए हैं। और आपको मैं दोस्तों बता दूं, आप खेतों में काम करते रहेंगे, आप फैक्ट्रियों में काम करते रहेंगे, आप जो भी रेड़ी पटरी पे काम करते रहेंगे और StockMarket में ये भी जानते हैं कि हमारा पैसा कितना अभी बढ़ा और कितना घटा। जिस तरह आप फटाक से कहीं कुछ खरीदते हैं, पेमेंट करते हैं, क्लिक, उसी तरह इतना आसान है दोस्तों, इतना आसान है शेयर बाजार में इन्वेस्ट करना और शेयर बाजार से पैसे कमाना। सिर्फ और सिर्फ M B A B K Singh जैसे लोग ज़्यादा नहीं, सिर्फ दस हो जाएं दोस्तों, तो मैं आपको बता दूं, चलिए हो ना हो, हम तो जो कर रहे हैं वो करते रहेंगे दोस्तों। तो double nine two zero five six zero nine three two पे ज़रूर कंटेक्ट कीजिए। और आप अगर जुड़, अगर जुड़ गए हैं तो आप अपने रिश्तेदारों को, दोस्तों को, आसपास के लोगों को जो शेयर बाज़ार के बारे में हवा समझते हैं, अरे शेयर बाज़ार जुए का अड्डा है, और ये जुए का अड्डा बताने वाले जानते कौन हैं? ये अपनी बाप की बपौती समझते हैं, जो आज पचास साल साठ साल से शेयर बाज़ार में आकर और सिर्फ और सिर्फ आपस में खेल करते हैं। और मदारी देखें दोस्तों, मदारी देखें और बंदर का नाच, लास्ट में मदारी का मकसद क्या रहता है? उसका पाचक, पाचन, वो चूरन बेचना, जड़ी, जड़ी बूटी बेचना, मंजन बेचना, ओ जाओ बेचना, उसका मकसद है बिजनेस करना। उसी तरह शेयर बाजार में जो आप आज देख रहे हैं, खरीद बिक्री के बाद भी लोग कमाते हैं, कुछ लोग गंवाते हैं। तो आपको मैं बता दूं कि ये शेयर बाजार में आप भी जिस तरह आप पैसा डालते हैं बैंक में, तुरंत मैसेज आता है, पैसा निकालते हैं तुरंत मैसेज आता है, उसी तरह सिर्फ एक क्लिक पे एक प्रोसेस, कुछ भी नहीं है दोस्तों। बशर्ते कि आपको आज अगर डीमेट अकाउंट खोल लेते हैं और डीमेट अकाउंट उन चोर ब्रोकरों के पास, उनके पास नहीं खोलना है, कहाँ खोलना है हम बताएंगे। सरकार इस पे बहुत तेज़ी से काम कर रही है और सरकारी जो व्यवस्था है वो भी जिस तरह की प्राइवेट बैंक है, जिस तरह प्राइवेट बैंक है, जिस तरह सरकारी बैंक है, जिस तरह प्राइवेट हॉस्पिटल है, जिस तरह आपको सरकारी हॉस्पिटल है, जिस तरह सरकारी स्कूल है, जिस तरह प्राइवेट स्कूल है, उसी तरह आपको अब डीमेट अकाउंट प्राइवेट जो कंपनियां ब्रोकर दलाल जो खोल के बैठे हैं, उसी तरह सरकार भी अपनी व्यवस्था लाने की कोशिश शुरू नहीं किया है, शुरू होने वाला है दोस्तों। और ये आपको आसानी से कम कमीशन पे, कम टैक्स पे और उसकी जो ब्रोकर हाउस है कमीशन की जो मनमानी लेते हैं पैसा, उससे भी सस्ते दर पे सरकार हो सकता है कि वो जीरो परसेंट कर दे, तब इनकी धज्जियाँ उड़ने वाली है। मैं बता देता हूँ इन चोर ब्रोकरों को, सुधर जा वरना तेरी कहानी खत्म होने वाली है। और 70 करोड़ डीमेट अकाउंट खोलने का मैं बीड़ा उठाकर चला हूँ, आज मैं आपको बता दूं दोस्तों। और ये 70 करोड़ का टारगेट अचीव करना M B A B K Singh की बस की कोई खेल नहीं है। हम तो ऐसी टीम तैयार कर चुके हैं और भी और भी जोड़ने वाले हैं जो उनके 70 करोड़ टारगेट को पूरा करने में 100% श्योर एंड शॉर्ट अचीवमेंट करके रहेंगे दोस्तों। अब ये कितने दिन के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा हो, और यही मेरा मकसद आपको बता रहा है कि जिस तरह आप फिक्स डिपॉजिट करते हैं, म्यूचुअल फंड करते हैं, रेकरिंग करते हैं, आप पैसा बैंकों में रखते हैं, रखिए, उस बैंकों में पैसा रखे, बैंक का ही काम है दोस्तों, कुछ भी इसमें न, कुछ भी नया काम नहीं है। जिस बैंक में आपका खाता है पूरे देश में, और मोदी जी ने तो खाता सबको खुलवा दिया दोस्तों, लगभग पचासी, अस्सी पचासी करोड़ लोगों के पास खाता है। और यही मेरा टारगेट है कि सब उसमें से 70 करोड़ लोगों के पास डीमेट अकाउंट भी हो, और नहीं तो और 70 करोड़ लोगों को इनकम टैक्स पे ही न बना दिया तो M B A B K Singh का StockMarket में आना बेकार है। और ये टारगेट मैंने 2024 1 जनवरी 2024 से रखा है कि हर एक दिन 1000 लोगों को इनकम टैक्स टैक्स पे ही बनाना। और इनकम टैक्स पे का मतलब जानते हैं क्या दोस्त? जिस दिन 100 रुपया सिर्फ सिर्फ 100 रुपया इनकम टैक्स पे ही बन गए, उन अरबपतियों के लिस्ट में आप आ जाएंगे। और ये खुशी और ये गर्व जब आपके अंदर आएगा तो जान लीजिए कि फिर जो आप अपने सपने लेके चले हैं, जो आप सोचेंगे वही होगा। मेरा दावा है दोस्तों, 100 रुपया इनकम टैक्स दे के देखिए, 1000 तो बात छोड़ दिए। 2024 में ठान लीजिए कि 2024 में मार्च में हम इनकम टैक्स रिटर्न भरेंगे, 500 रुपया देंगे सीए को, और वो इनकम टैक्स रिटर्न एक बार आपको भर देगा, बता देगा, सिर्फ एक क्लिक मोबाइल पे आपको डाटा भर देगा। और एक मोबाइल पर जैसे Paytm करते हैं कहीं कुछ 10 20 50 रुपये का सामान का, उसी तरह क्लिक करेंगे, आपका ऑटोमेटिक हो गया फाइल रिटर्न। और सरकार तो इसमें इतने ज़बरदस्त, और दूसरा हमारा IT sector क्या कर रही है, हमारा IT sector यही तो कर रही है कि एक आसान भाषा में जिसको कुछ भी ए बी सी डी नहीं आता, जिसको क ख ग घ नहीं, जैसे जिसको 1 2 3 नहीं आता है, 100 तक नहीं आता, जिसको गिनती वन सूत नहीं आता, जिसको ए बी सी डी नहीं आता है, जिसको व्यंजन कॉन्सोनेंट काउंटिंग अल्फ़ाबेट नहीं आता है, टेबल नहीं आता है, कहने का मतलब StockMarket में जिसको कुछ भी नहीं आता दोस्तों, उनको भी M B A B K Singh आज मेरा दावा है और मेरा टारगेट है दोस्तों। और मेरा टारगेट सिर्फ ये StockMarket ही नहीं है, StockMarket में 70 करोड़ लोगों को डीमेट अकाउंट खोलना और 70 करोड़ लोगों को इनकम टैक्स पे ही बनाना हमारा मकसद है दोस्तों। जब इनकम टैक्स पे ही बन जाएंगे आप, वो खुशी आपको मालूम नहीं है, हम प्रमाण हैं आपको मैं बता दोस्तों। 30 साल पहले, जी 30 साल पहले जब 150 रुपया हमने दिया था, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को रिटर्न फाइल किया था, समझ लीजिए कि उस समय अच्छे अच्छे करोड़पति अरबपति लोग इनकम टैक्स भरते थे। मेरा मन की था हम भी इनकम टैक्स पे ही हैं और मुझे गर्व होता था दोस्तों। और आज, आज तो मैं वही खुशी आपको देने, देना चाहता हूँ, वही डीमेट अकाउंट, वही ट्रेडिंग कराना चाहता हूँ। और आत्मनिर्भर भारत बनने के लिए आपका उसमें हिस्सेदारी बहुत बड़ा दोस्त, आसान है। और दूसरी बात कि शेयर बाजार ऐसा जगह है जो आपको एक अच्छे मुकाम तक पहुंचाने की, बशर्ते कि M B A B K Singh जैसे लोगों को पहचानिए और प्रत्यक्ष की पर। दोस्तों अगर पहली बार आए हमारे चैनल पे Intraday Tech Mumbai और StockMarket कुबेर खजाना दोनों चैनल पे, तो आप सभी दोस्तों को बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। और दीपावली की ढेर सारी शुभकामनाएं आपको और आपके पूरे परिवार को। माँ लक्ष्मी की कृपा बरसती रहे, भगवान कुबेर का खजाना आपकी तिजोरी में भरता रहे। और एक बात और दोस्तों, धन्वंतरी जिस तरह धन धनतेरस जिस दिन होता है, भगवान धन्वंतरी का आराधना जरूर कीजिए, क्योंकि आरोग्य के देवता हैं और आरोग्यता और स्वास्थ्यता आपको जरूर होना चाहिए। उनका आशीर्वाद मिले, उनकी आराधना जरूर कीजिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। ढेर सारी शुभकामनाएं दीपावली की आने से पहले M B A B K Singh तरफ से। God bless you, bye bye, जय हिंद, लव यू दोस्तों। लाइक कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, बाय बाय।